जन मन धन abp news की ये विशेष कवरेज आप देख रहे हैं। बजट कल पेश हो चुका है Nirmala Sitharaman का। विपक्ष की क्या आपत्तियां हैं बताने के लिए मेरे साथ इस वक्त कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ प्रवक्ता सांसद इस वक्त अभिषेक मनु सिंघवी जी हैं। अभिषेक जी, सबसे बड़ी आपत्ति किस चीज़ को लेकर इस बजट में, आपको क्या आपको अच्छा नहीं लगा?
ये बड़ा कठिन प्रश्न है क्योंकि मुझे बहुत बहुत ढूंढना पड़ेगा एक भी ऐसी चीज़ निकालने का। अगर आप मुझे फोर्स करेंगे तो मेरे को एक ही चीज़ सैद्धांतिक रूप से सही लगी, विवाद से विश्वास। उसमें भी खामी ये है कि कोई भी डिटेल नहीं दिया गया है। कहा गया है कि इकतीस के पहले भरपाई करिए, लेकिन कैसे होगा? और मुझे भय है कि जब तक ये ब्यूरोक्रेसी अपनी चुंगल से निकालने देगी इस स्कीम को, तब तक इतनी कंडीशंस डाल देगी कि अपवाद मूल तथ्य को खा जाएगा। बाकी मेरे कॉलीग ने कल सही कहा कि अगर आप कहें कि ज़ीरो से दस में कितना दें, तो दस का जो फिगर है एक होता है उसमें और ज़ीरो होता है, इन दोनों में से एक दे सकता हूँ। मैं तो माइनस दूंगा बल्कि।
तो कुल मिलाकर पूरे बजट में सिर्फ एक ही चीज़ आपको समझ में आई, दो घंटे चालीस मिनट के भाषण में विवाद से विश्वास।
बहुत बहुत लंबाई थी, जीरो गहराई थी।
एक चीज़,
गहराई होती ज़्यादा और लंबाई कम, काश।
लेकिन अभिषेक जी ये मैं जानना चाहता हूँ, क्या ये आपको बजट दिखता है कि जो five trillion dollar economy की तरफ देश को ले जा रहा है?
आप देखिए, ये जुमलेबाजी है, ये ये चीज़ें कहने की आवश्यकता है इधर से उधर, फाइव trillion economy, डबलिंग, ये सब जुमले हैं। आपको मैं दो तथ्य देना चाहता हूँ, आप लोग सब समझदार लोग हैं जो देख रहे हैं इस प्रोग्राम को। क्या आपके तर्क को ये लगता है कि चार पॉइंट नौ प्रतिशत ग्रोथ है एक सरकार की तरफ से, अंदर लोग मानते हैं कि चार ही प्रतिशत होगी शायद, और आप फाइव ट्रिलियन बैठ जाएंगे? कोई आपके पास जादुई छड़ी है? ये वही बात हुई जो मुझे आश्चर्य हुआ, ये नोटिस नहीं किया किसी ने कि हम कृषि की आय को डबल कर देंगे बाईस तक। पहले वर्ष के विश्वविद्यालय के विद्यार्थी कहते हैं कि अगर पंद्रह प्रतिशत annual real G D P growth हो वार्षिक रूप से कृषि में, पंद्रह प्रतिशत, तब जाके बाईस तक डबल होगा। एक्चुअल ग्रोथ छः वर्षों में माननीय मोदी जी की सरकार में तीन प्रतिशत है। तो ये तो भ्रम की बातें हो रही हैं। समझ रहे हैं कि आप घास खाते हैं, जनता समझती नहीं है कुछ।
तो कुछ चीज़ें तो welcome करने वाली नहीं लगती कि आपको, जैसे इनकम टैक्स के स्लैब्स में राहत देने की कोशिश की गई है।
ये जगलरी का उदाहरण है, जुमले का उदाहरण दे दिया मैंने आपको। जगलरी जोक्स, जुमला, जगलरी, ये हो रहा है इस केस में। जगलरी क्यों है? आपने चार स्लैब्स को सात कर दिया। आम तौर पे जब स्लैब्स बढ़ते हैं तो इवेजन बढ़ता है, उसको छोड़िए। आपने सिर्फ वो किया है कि लेफ्ट हैंड से दिया है, राइट हैंड से ले लिया है। जीरो सम गेम है। कई अर्थ अर्थशास्त्रियों ने कैलकुलेट किया है कि वास्तव में ज़्यादा अधिकतर लोगों के पॉकेट से ज़्यादा रुपया जाएगा। इंडिविजुअल, हाँ, सुमित अवस्थी को बेनिफिट हो सकता है, लेकिन सबको लें एक साथ तो जितना फ़ायदा सुमित अवस्थी को, जितना नुकसान सिंघवी को होगा, उसका नेट नेट रिजल्ट जीरो होगा या ज़्यादा नुकसान होगा। क्यों? क्योंकि आपने एग्जेम्पशन ले लिए है। बड़ी अच्छे रूप से जोक निकली कि आप डोसा खाने जाते हैं, डोसा मिलता था पचास रुपये का, अब मिलेगा चालीस रुपये का, लेकिन उसमें न सांभर होगा और न चटनी होगी।
अब अगर आप समझते हैं कि दस रुपए की जो सांभर और चटनी के बिना आप डोसा खाना चाहते हैं और खुश रहना चाहते हैं चालीस रुपए के डोसे के साथ, तो मैं नहीं कह सकता कुछ। लेकिन ये जगलरी है क्योंकि जो एग्जेम्पशंस हटाए जाते हैं और दो कैटेगरी ऑफ टैक्स पेयर बना दिया आपने, इसमें जितनी जगलरी होगी इतनी इवेजन होगा, मैं नहीं समझता कि इसमें, और इतनी छोटी चीज़ से आप कंजम्पशन डिमांड बढ़ाएंगे। देश में आज कंजम्पशन डिमांड, सरकारी एक्सपेंडिचर, इन्वेस्टमेंट और एक्सपोर्ट माइनस इंपोर्ट, ये चार चीज़ें ज़रूरत हैं। इस एक चीज़ पे आपने एक ये सुना है, छोटी जैसी चींटी है पहाड़ के सामने, बाकी चीज़ों में कुछ सुना ही नहीं है।
दो और मुद्दे छूना चाहूँगा। एल आई सी के डिसइन्वेस्टमेंट की बात है, इसको कांग्रेस पार्टी कैसे देखती है?
बहुत गंभीर मुद्दा है, हम चिंतित हैं, ये एकदम सरल मुद्दा नहीं है। पहली बात मैं बहुत संक्षेप में बोलूँगा, आपके पास जब तकलीफ होती है तो आप सबसे अच्छी चीज़ अपने घर में ढूंढ कर बेचें, ये मैंने कहीं भी कॉमन सेंस या तर्क के आधार पर नहीं सुना। बेवकूफ़ आदमी भी नहीं करेगा ये। आज आपको पता नहीं है disinvestment, by by the way पिछले वर्ष डिसइन्वेस्टमेंट का एक लाख पाँच हज़ार का जो आंकड़ा था वो पैंसठ हज़ार उन्होंने करेक्ट किए हैं, पैंसठ। इस बार कहा है कि हम दो दशमलव दस कलेक्ट करेंगे लाख करोड़, उसमें से नब्बे हज़ार करोड़ सिर्फ एल आई सी से आएगा। अब इनको डेस्परेशन है, आवश्यकता है कि एयर इंडिया बेच नहीं पाए, I D B I हो नहीं पाया, तो सब कुछ निकालो, जूस निकाल के एल आई सी का। पहली बात, जब माहौल देश पे इतना ख़राब है, देश की सबसे अच्छी चीज़ जो कि खुद माने मंत्री सबसे अच्छी चीज़ है, उसको क्यों बेचेंगे पहले आप? दूसरा, आम आदमी का सबसे ज़्यादा विश्वास और सबसे ज़्यादा विश्वसनीयता ही नहीं, रुपया अगर फंसा है तो एल आई सी में फंसा है। आप इसको डिसइन्वेस्ट तो करेंगे, सरकारी कंट्रोल रहेगा, लेकिन आप जानते हैं डिसइन्वेस्टमेंट में दस प्रतिशत कोई आदमी ने, ग्रुप ने धीरे धीरे ऐंठ लिया, दस परसेंट पहुंच गया दो साल बाद अवस्थी को, और पाँच परसेंट पहुंच गया दो साल बाद सिंघवी को। तो आप इतने बड़े महत्वपूर्ण एक गोल्ड जिसे कहते हैं घर का, उसको दो चार पांच प्राइवेट हाथों में रहने देंगे? और रिस्क बहुत है इसमें, आदमी की समूची सूची है, तो इसकी ज़रूरत क्या थी? आपके पास इतने लॉस मेकिंग है, मीडियम टाइप वो हैं, आप खुद कह रहे हैं सबसे अच्छी चीज़ ये है क्योंकि आप छः वर्ष से असफल हैं, क्योंकि आपको किफ़ायत है, रुपए नहीं आए हैं, टैक्स रेवेन्यू कलेक्शन लो है, इसलिए आप सबसे अच्छी चीज़ को उठा के बेच रहे हैं।
एक चीज़ और, wealth creators will be respected, इस लाइन को कैसे देखते हैं? क्या सरकार
जुमलेबाजी, वेल्थ मायने मायने क्या है इसका?
सरकार से भरोसा उठ रहा था?
Wealth creators will be respected, क्या मायने है इसका? आप वेल्थ क्रिएटर्स का मतलब हुआ सबसे ऊंची आय वाले, ठीक है ना। अब हम उसकी बात कर रहे हैं एच एन आईज की, जो राजनीतिक रूप से बात करना अच्छी बात नहीं मानी जाती है, जिसकी सरकार बात नहीं करती, आप नहीं करते, मैं नहीं करता हूँ, लेकिन आपने प्रश्न पूछा है। अब जो एच एन आई है या वेल्थ क्रिएटर जिसको आप कहते हैं, उसके लिए आपने लगाया बयालीस परसेंट, उसी की कंपनी के लिए आपने लगा दिया पच्चीस परसेंट। जो प्रोफेशनल हमारे जैसे लोग हैं उनको क्या इंसेंटिव बचा काम करने का? आपको मालूम है कि मैं बयालीस परसेंट नहीं देता हूं, अगर आप इनडायरेक्ट टैक्स को जोड़ लें तो लगभग सात प्रतिशत मैं टैक्स देता हूं, बिल्कुल, अगर हर चीज़ में टैक्स है, फोर्टी टू डायरेक्ट देता हूँ, खैर डायरेक्ट देता हूँ। आपने सबको घटा दिया, स्लैब कम कर दिए, उनको छुआ नहीं। आप किस बात की बात कर? दूसरा, हाई नेटवर्थ की बात कर रहे हैं, जो आदमी एन आर आई है, जो दशकों से छः महीने के रूल पे, मैं समझता हूँ भारत में कितने दशक हो गए छः महीने का रूल चल रहा है, देश के और विभिन्न देश हैं जो विश्व के, वहाँ भी ऐसा ही रूल होता है, उसको दो सौ चालीस दिन कर दिया आपने। तो आप यहाँ उनको स्क्वीज करते हो, चाहते हो बाहर भाग के एन आर आई नहीं बने। और तीसरा, आपने कह दिया कि हम आपकी पूरी इनकम को चेज करेंगे, आपको वो बताएगा कि वो रेजिडेंट कहाँ है। ये क्या, किस प्रकार का ये ये, ये प्रताड़ना है या ये केयरिंग सोसाइटी है? ये we will respect wealth creator, आपका ये आवश्यकता क्यों पड़ी आपको चार्टर डालने की? क्योंकि आपने पहले तो आतंकवाद फैला दिया, आतंकवाद फैलाने के बाद आप कहते हैं आओ हम आपको प्यार करेंगे, आपके ऊपर हाथ फेलेंगे फेरेंगे, ये क्या मतलब हुआ?
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करें, thank you so much. Abhishek Manu Singhvi ji A B P news पर थे, बहुत बहुत धन्यवाद बजट पर अपना विश्लेषण करते हुए, thank you so much.
A B P news आपको रखे आगे।